तो gl master यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों बात करेंगे इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का जो T twenty international second match है तो इसके बारे में। तो पहला मैच तो इंडिया जीत गया था, तो सेकंड मैच है तो बहुत शानदार मैच होने जा रहा है, gl के लिए बहुत ही बेहतरीन मैच हो सकता है। तो दोस्तों इधर से दोनों टीमों का अगर तुलना किया जाए तो दोनों टीमों में लगभग मैक्सिमम जो है वो यंगस्टर है। तो यंगस्टर के अगर आगे विचार करना चाहिए तो इंडिया का जो प्लेयर है ना वो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करने वाला है, ठीक है, और कर भी रहा है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग एक सेफ और सटीक टीम कॉम्बिनेशन बनाएंगे। लेकिन दोस्तों ये जो मैच है ना वो पिच मतलब जो पिच रिपोर्ट है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर बॉलिंग फ्रेंडली तो अभी तक दिखा रहा है Dream11 पे, अगर बॉलिंग फ्रेंडली विकेट अगर रहेगा तो एक अलग टीम कॉम्बिनेशन हम लोगों को बनाना चाहिए। और अगर पहले मैच की तरह अगर फिर से बैटिंग फ्रेंडली विकेट होगा तो ये बैट्समैन के लिए बहुत ही ज़बरदस्त ऑप्शन हो जाएगा। और आप लोगों का कैप्टन Vice Captain भी बैटिंग सेक्शन से ही रखना पड़ेगा, टॉप ऑर्डर में जो बैटिंग करने वाला। तो सारा कुछ हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करने वाले, लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक काम करना पड़ेगा, मेरे चैनल पे जो नए आए हो मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो जरूर जरूर Subscribe कर लीजिए और उसके साथ साथ दोस्तों Bell icon को भी प्रेस करके रख दीजिए ऐसे शानदार वीडियो प्रेडिक्शन पाने के लिए। और अगर मेरे टीम से खेलना पसंद करते हो तो मेरे gl master Telegram channel जो है ना वो भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। और ज्वाइन करना किस प्रकार का, आप लोग जो मेरा वीडियो अभी देख रहे हो उसका टाइटल को आप लोग क्लिक कीजिए, सीधा डिस्क्रिप्शन पर चले जाएगा, थोड़ा सा नीचे आके देखिएगा दो ब्लू कलर की लिंक दिया हुआ है, my Telegram channel link, my Telegram group link, दोनों चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि उधर ही मैं आपको gl team प्रोवाइड कर देता हूँ जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। और वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके लाइक करके तो जरूर बता दीजिएगा और उसके साथ साथ आप लोगों के दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों लास्ट मैच क्या हुआ था उसके स्कोर कार्ड के ऊपर एक बार नज़र डाल लेते हैं। तो दोस्तों इधर से देखिए ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करते दोस्तों 208 रन बनाया था तीन विकेट खोकर। तो इधर से देख लेते हैं कौन सा प्लेयर क्या आ, किया था। स्टीवन स्मिथ दोस्तों ओपनिंग में आया था और बहुत ही अनुभवी प्लेयर है, एक्सपीरियंस प्लेयर है। आज के मैच के लिए फिर से अगर बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहेगा तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। मैथ्यू सर, मैथ्यू सर इसके अब लोगों को आ, थोड़ा मतलब ज़्यादा हल्के में मत लीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त प्लेयर है और डब्ल्यू बी बी एल में बहुत ही ज़बरदस्त मतलब परफॉर्मेंस करके आया है। तो इधर से सॉरी डब्ल्यू बी बी एल नहीं बी बी एल में, ठीक है। तो इधर से बैटिंग बॉलिंग दोनों से आप लोगों को पॉइंट देके जा सकते हैं। जॉस इंग्लिश, जॉस इंग्लिश जो लय में दिख रहा है ना बहुत ही ज़बरदस्त दिख रहा है, क्योंकि ये बॉलिंग बॉलर को ज़्यादा मौका ही नहीं दिया। आप लोग अगर मैच देखे हो तो आप लोग देखिएगा बहुत शानदार शॉट खेल रहा है, तो इसलिए ये मैच इसके मैच मतलब इस मैच में ना बहुत ही इंपॉर्टेंट फिर से होने वाला है। मार्कस स्टोइनिस दोस्तों ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देके जा सकता है, लेकिन ज़्यादा बॉलिंग तो नहीं करवा रहा है, लेकिन इंपॉर्टेंट तो जरूर है पहले बैटिंग में, ठीक है। टिम डेविड, टिम डेविड भी पहले इनिंग्स में मतलब पहले बैटिंग में बहुत ही मतलब शानदार ऑप्शन बन जाएगा। तो ये मतलब बहुत ही हार्ड हिटर प्लेयर है, तो अगर टीम को जरूरत पड़ेगा तो बहुत ही ज़्यादा आगे भेजने की इसका मतलब मतलब पॉसिबल है, तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकता है, खास करके पहले बैटिंग में, ठीक है। तो इधर से देख लेते हैं बॉलिंग परफॉर्मेंस इंडिया का क्या हुआ था। इंडिया का बॉलिंग परफॉर्मेंस उतना कुछ खास नहीं हुआ था। अर्शदीप सिंह दोस्तों जो डेथ ओवर के आसपास बॉलिंग डाल सकता है इस मैच में, अगर पहले बॉलिंग करेगा तो इंपॉर्टेंट जरूर बनने वाला है। प्रसिद्ध कृष्णा दोस्तों एक विकेट लेके गया था, अक्षर पटेल को कोई विकेट नहीं मिला था। अक्षर पटेल का परफॉर्मेंस भी इस मैच में मतलब इस मैच में बहुत ही घटिया था, ठीक है। रवि बिश्नोई अभी ठीक ठाक लय में नहीं दिख रहा है। अगर रवि बिश्नोई का जो आ, मतलब ट्रेड मार्क है ना वो अगर आ जाएगा तो ये इंपॉर्टेंट जरूर बनने वाला है। लेग ब्रेक बॉलर है और ऑस्ट्रेलिया को थोड़ा सा स्पिन खेलने का मतलब आ, मतलब डर है, प्रॉब्लम होता है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट तो जरूर बनने वाला है और खास करके सेकेंड इनिंग्स में और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुकेश कुमार उतना कुछ खास मेरे को नहीं लगा है। तो जब चेस करने के लिए आया था, देखिए इधर से इंडिया ने यशस्वी जायसवाल दोस्तों चक्के चौके और छक्के से डील करता है, तो इधर से देखिए आठ बॉल पे 21 रन बना के गया था, तो इंपॉर्टेंट तो जरूर है। ऋतुराज गायकवाड़, ऋतुराज गायकवाड़ अभी शानदार परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहा है, लेकिन दोस्तों जो एशियन गेम्स में है ना तो उधर से बहुत ही ज़बरदस्त मतलब वो बैटिंग किया था, वो टीम का कैप्टन भी था। लेकिन यशस्वी जायसवाल के अगर तुलना किया तो इंपॉर्टेंट तो जायसवाल है, लेकिन गायकवाड़ पहले बैटिंग में हम लोगों को इसको पिक जरूर करना चाहिए और ये रुक रुक के शानदार इनिंग्स बिल्ड कर सकता है। ईशान किशन जो अनुभवी प्लेयर है इसको तो हम लोगों को रखना चाहिए। सूर्य कुमार यादव पहले बैटिंग में आप लोगों को इसको जरूर प्रेफर करना चाहिए। सेकेंड इनिंग्स में आप लोग चाहो तो इसके ऊपर रिस्क ले सकते हो। तिलक वर्मा अगर ये ऊपर बैटिंग करने के लिए आएगा तो इंपॉर्टेंट तो जरूर बनने वाला है। रिंकू सिंह, रिंकू सिंह दोस्तों जो इसका जो रोल है ना वो शानदार करके जाता है, क्योंकि इसको थोड़ा सा नीचे रखता है, क्योंकि ये जब टीम का ज़रूरत पड़ता है टीम को मतलब जीता भी सकता है, बहुत शानदार परफॉर्मेंस कर रहा है, ठीक है। तो पहले बैटिंग में आप लोग इसके ऊपर जा सकते हो, सेकेंड इनिंग्स में आप लोग इसके ऊपर ड्रॉप करके जा सकते हो, ठीक है। बॉलिंग परफॉर्मेंस ऑस्ट्रेलिया का देख लीजिए, मार्कस स्टोइनिस को कोई विकेट नहीं मिलता, बैरन ड्रॉप पहले बैटिंग में बॉलिंग में इंपॉर्टेंट तो जरूर बनने वाला। मैथ्यू शॉर्ट सिर्फ एक ओवर ही डाला था, टीम को जरूरत पड़ेगा तो और भी ओवर डाल सकता है। सीन एबॉट, सीन एबॉट और नथन एलिस दोनों के बीच में कोई एक प्लेयर दोस्तों इधर से डेथ ओवर डालने वाला है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट जरूर है। तनवीर संघा सेकेंड इनिंग्स में खास करके मतलब इंपॉर्टेंट जरूर बनने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों ज़्यादा कुछ नहीं हम लोग देखेंगे, एक एक प्लेयर के ऊपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत शानदार हो रहा है, आप लोग पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके लाइक करके जरूर बता दीजिएगा। मेरे चैनल पे जो नए आए हो, मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा gl master टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन हो जाइए। देखिए इधर से इनिंग मतलब जो अगर बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहेगा तो उसके अकॉर्डिंग हम लोगों को टीम कैसे बनाना चाहिए। तो अगर सोच लीजिए बैटिंग फ्रेंडली विकेट है और इधर से इंडिया पहले बॉलिंग कर रहा है, तो हम लोग क्या क्या करेंगे, पहले बॉलिंग ऑप्शन में चले जाएंगे। तो इधर से देखिए दोस्तों अर्शदीप सिंह को हम लोगों को पिक करना है और इधर से दोस्तों रवि बिश्नोई हर मतलब कंडीशन में फिट हो जाएगा, तो रवि बिश्नोई को हम लोगों को जरूर पिक करके जाना चाहिए। ये दोनों प्लेयर को हम लोगों को जरूर रखना चाहिए। बाकी इधर से दोस्तों और किसी को अभी के लिए मैं नहीं रखूँगा।
बैटिंग सेक्शन से ऑस्ट्रेलिया का देख लेते हैं, स्टीवन स्मिथ को रखूँगा और इधर से टिम डेविड को रखूँगा और इधर से दोस्तों जॉश इंग्लिस को रखूँगा, ठीक है। और बाकी इधर से देख लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से अगर मैक्सवेल खेलेगा तो हम लोग देखेंगे, मैथ्यू शॉर्ट को इधर से पिक कर लेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए ये चार ऑप्शन बन गया है ऑस्ट्रेलिया का बैटिंग परफॉर्म मतलब सेक्शन से। और बॉलिंग सेक्शन से तब हम लोग क्या करेंगे, इधर से तनवीर संघा को लेंगे और इधर से चाहो तो ये तीनों जो आ, मतलब फास्ट बॉलर है ना, एक बार एबॉट को ट्राई कर सकते हो, नहीं तो बेहरेनडॉर्फ को ट्राई कर सकते हो और एक बार आप नाथन एलिस को ट्राई कर सकते हो, तो ठीक है। तो अभी के लिए मैं सिन एबॉट को ही ट्राई कर लेता हूँ क्योंकि बैटिंग से भी थोड़ा बहुत पॉइंट देके जा सकता है, ठीक है। तो इधर से और एक आप काम कर सकते हो, सीन एबॉट की जगह स्टोइनिस को भी आप लोग लेके जा सकते हो, स्टोइनिस भी बेहतर होगा क्योंकि टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने के लिए आ रहा है। तब आप लोग क्या करोगे, टिम डेविड के ऊपर थोड़ा सा रिस्क लेके कोई एक एक्स्ट्रा बॉलर भी आप लोग लेके जा सकते हो, जैसे एबॉट को, नहीं तो इधर से बेहरेनडॉर्फ को, नहीं तो इधर से दोस्तों नेथन एलिस को। तो अभी के लिए मैं टिम डेविड को रख रख रहा हूँ, ठीक है। तो इधर से देखिए ये टीम कॉम्बिनेशन बन रहा है ऑस्ट्रेलिया टीम की तरफ से। बाकी जो तीन ऑप्शन है इंडिया का, तो इधर से देख लेते हैं, यशस्वी जायसवाल को पिक करेंगे और इधर से दोस्तों हम लोग सूर्य कुमार यादव को पिक करेंगे, नहीं तो इधर से टॉप ऑर्डर का जो बैट्समैन ईशान किशन को तो हम लोग रखना चाहिए, गर्ग और गायकवाड़ को हम लोग रखना हम लोग रख देंगे। तो गायकवाड़ की जगह आप लोग थोड़ा सा रिस्क लेके एक बार आप लोग क्या करोगे, इधर से अक्षर पटेल को भी आप लोग थोड़ा बहुत रख सकते हो क्योंकि चार ओवर कन्फर्म बॉलिंग डाल रहा है और बैटिंग से भी थोड़ा बहुत पॉइंट देके जा सकता है। नहीं तो इधर से तिलक वर्मा को, नहीं तो रिंकू सिंह को, इधर से सूर्य कुमार यादव को हम लोगों को तो ट्राई कर लेना चाहिए। तो ये भी काम कर सकते हो, एक बार आप लोग गायकवाड़ को रख सकते हो, एक बार यादव को रख सकते हो, ठीक है। तो ये टीम कॉम्बिनेशन हो सकता है। टिम डेविड को आप लोग हम लोग अभी के लिए छोड़ देते हैं, तो इधर से गायकवाड़ को फिर से हम लोग ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये टीम कॉम्बिनेशन बनेगा अगर इंडिया का टीम पहले बैटिंग बॉलिंग करेगा तो, और बैटिंग फ्रेंडली विकेट अगर रहेगा तो ऐसे टीम कॉम्बिनेशन हम लोग बना सकते हो। Captain vice captain, captain vice captain का चॉइस तब आप लोग देखिए जॉश इंग्लिस फिर से इंपॉर्टेंट है, ईशान किशन है, स्टीवन स्मिथ है और दोस्तों मैथ्यू शॉर्ट है। इसको आप लोगों को मतलब हल्के में मत लीजिएगा। यशस्वी जायसवाल, ये पांचों जो ऑप्शन है ना, ये पांचों ऑप्शन बेहतरीन ऑप्शन बन सकता है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है, अगर ये बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहेगा तो। और आप लोग पहले बॉलिंग में अर्शदीप सिंह को भी आप लोग ट्राई कर सकते हो वीसी के तौर से, क्योंकि ये डेथ ओवर के आसपास बॉलिंग डाल सकते हो, तो इंपॉर्टेंट जरूर बनने वाला। और अगर आप लोगों को लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया फिर से 200 प्लस स्कोर कर देगा अगर बैटिंग वाले विकेट में, तो तनवीर संघा इंपॉर्टेंट जरूर रहने वाला है, क्योंकि स्पिनर के ऊपर अटैक करने जाएगा तो विकेट ज़्यादा से ज़्यादा गुच्छे में लेके जा सकता है, ठीक है। तो ये तो टीम गया दोस्तों अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करेगा तो। अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करेगा तो अब हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, अर्शदीप सिंह को हम लोग अगर बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहेगा तो मैं इसको ड्रॉप कर सकता हूँ। तो इसके जगह मैं क्या करूँगा, इधर से नाथन एलिस को ट्राई करूँगा। और एक बार हम लोग क्या करेंगे इधर से, तब हम लोग स्टोइनिस को छोड़ के इधर से एक बार हम लोग क्या कर सकते हैं, बैरन ड्रॉप को ट्राई करेंगे, नहीं तो इधर से कहाँ का भाई सिन एबॉट को हम लोग ट्राई कर सकते हैं। तो ये टीम कॉम्बिनेशन बन सकता है। तो और तब आप लोग देखिए सूर्य कुमार यादव तो ठीक ठाक ऑप्शन बन सकता है, तब हम लोग राजेश्वरी गायकवाड़ के ऊपर थोड़ा सा रिस्क लेके क्या कर सकते हैं। देखिए इधर से गायकवाड़ के जगह एक बार हम लोग इंपॉर्टेंट जो है मतलब तिलक वर्मा दोस्तों इसका बैटिंग लगभग आ सकता है, नहीं तो रिंकू सिंह, ये दोनों प्लेयर ट्रम्प कार्ड भी हो सकता है। अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करेगा तो, तो दोनों प्लेयर के बीच में कोई एक प्लेयर ज़बरदस्त मतलब कर सकता है, ठीक है। तो अभी के लिए तिलक वर्मा थोड़ा सा रिंकू सिंह के ऊपर आ, आ, आ रहा है, तो इसलिए तिलक वर्मा को हम लोग ट्राई कर सकते हो। तो ये टीम कॉम्बिनेशन बन सकता है। तब कैप्टन Vice Captain किसको बन रखना चाहिए, देखिए तब अब लोग सूर्य कुमार यादव को ट्राई कर सकते हो, ईशान किशन को ट्राई कर सकते हो, यशस्वी जायसवाल को ट्राई कर सकते हो, और बाकी जो इधर से रवि बिश्नोई है, मैथ्यू शॉर्ट है, बाकी तीनों जो बॉलर है ना, ये तीनों बॉलर भी इंपॉर्टेंट बनने वाले, खास करके नाथन एलिस और सीन एबॉट, ये दोनों प्लेयर दोस्तों डेथ ओवर में बॉलिंग डालेगा तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बाकी स्टीवन स्मिथ और जॉश इंग्लिस ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। तो ये तो गया अगर दोस्तों बैटिंग फ्रेंडली विकेट रहेगा तो, अगर दोस्तों इधर से बॉलिंग फ्रेंडली विकेट रहेगा तो तब हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर पिक करना चाहिए। तब हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, इधर से देख लेते हैं, तब हम लोग इधर से तिलक वर्मा को छोड़ देंगे, तो एक एक्स्ट्रा बॉलर इंडिया का भी हम लोग पिक कर लेंगे, जैसे कि अर्शदीप सिंह को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि इस जो पिच है ना, इस पिच में अर्शदीप सिंह का रिकॉर्ड ज़बरदस्त है, तो अर्शदीप सिंह को एक बार हम लोग ट्राई कर लेंगे, ठीक है। तो इधर से ये टीम कॉम्बिनेशन बन सकता है, ता, तो इधर से तब हम लोग ये पहले अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग करेगा तो ये टीम कॉम्बिनेशन बनेगा। तो कैप्टन Vice Captain जैसे मैं बताया था वो आप लोग ट्राई कर सकते हो, खास करके ऑलराउंडर और बॉलिंग सेक्शन। अगर बॉलिंग फ्रेंडली विकेट रहेगा तो पिच रिपोर्ट देखना पड़ेगा, फाइनल पिच रिपोर्ट क्या आता है वो हम लोग टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देंगे। तो ये ये टीम कॉम्बिनेशन आप लोग सेव करके रख दीजिए। और अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करेगा तो, तो हम लोग स्टीन मतलब नथन एलिस को छोड़ के एक एक्स्ट्रा बॉलर इंडिया का हम लोग पिक कर लेंगे प्रसिद्ध कृष्ण के रूप से। तो ये टीम कॉम्बिनेशन हम लोग पिक मतलब ट्राई कर सकते हैं अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बैटिंग करेगा तो, ठीक है। तो, तो कैप्टन Vice Captain वो ही हम लोग ट्राई कर सकते हैं, अर्शदीप सिंह को ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो इधर से रवि बिश्नोई, प्रसिद्ध कृष्ण तीन इंपॉर्टेंट है। अगर बैटिंग बॉलिंग फ्रेंडली विकेट रहेगा तो मैथ्यू शॉर्ट तो है कैप्टन Vice Captain के एक ज़बरदस्त ऑप्शन, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देके जा सकता है, ठीक है। तो ये टीम कॉम्बिनेशन सेव करके आप लोग रख सकते हो, ठीक है। और दोस्तों अगर देखिए मतलब फिर से अगर वन साइडेड मैच हो, होगा तो वो भी एक एक दो मतलब एक दो टीम हम लोगों को ट्राई करना चाहिए। देखिए अगर ऑस्ट्रेलिया फिर से मतलब ज़बरदस्त मतलब खेलेगा तो इधर सोच लीजिए ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग कर रहा है, ठीक है, तो मैं मतलब जो है जो टॉप ऑर्डर का बैट्समैन उससे मैच फिनिश हो जाएगा। तो तब हम लोग क्या करेंगे, देखिए ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करेगा तो Jason Behrendorff, Sean Abbott, Nathan Ellis, Tanveer Sangha, ये जो चारों बॉलर है ना, चारों बॉलर बहुत important. Matthew Short part time bowling करेगा, स्टोइनिस भी पार्ट टाइम बॉलिंग करेगा। तो इधर से जॉस इंग्लिश को तब हम लोग छोड़ देंगे, जो छोड़ के हम लोग क्या कर सकते हैं, इधर से एक एक्स्ट्रा बॉलर मैथ्यू मैथ मतलब एम स्टोइनिस को हम लोग पिक कर लेंगे। तो जो दोस्तों इधर से देखिए, अगर फिर से ऑस्ट्रेलिया की टीम में टीम में अगर दोस्तों सोच लीजिए कि स्टीव स्मिथ और दोस्तों एम शॉर्ट ये दोनों प्लेयर फिर से ओपनिंग करेगा तो दोनों से ही मैच फिनिश हो जाएगा। ऐसे सोच के ये टीम कॉम्बिनेशन आप लोग ट्राई कर सकते हो। तो एक ऑप्शन आप लोगों के लिए बच रहा है, तो इसके जगह राजर्षि गायकवाड़ आप लोग ट्राई कर सकते हो, नहीं तो राजर्षि गायकवाड़ मतलब गायकवाड़ की जगह तिलक वर्मा को ट्राई कर सकते हो, नहीं तो जैसे रिंकू सिंह को ट्राई कर सकते हो। तो एक एक रोटेशन में आप लोग ट्राई कर सकते हो, कैप्टन Vice Captain सेम रखते हुए। जैसे कि इधर से सोच लीजिए मैथ्यू शॉर्ट का हम लोग कैप्टन रखेंगे और वीसी रखेंगे स्टीव स्मिथ को। मैथ्यू शॉर्ट को क्यों कैप्टन रखेंगे, क्योंकि पार्ट टाइम बॉलिंग भी करेगा और मतलब हार्ड हिटर प्लेयर भी है, तो ये कॉम्बिनेशन बन सकता है अगर वन साइडेड मैच जाएगा तो। तो इधर से रिंकू सिंह के जगह एक बार आप लोग तिलक वर्मा को ट्राई कर लीजिएगा, गायकवाड़ को ट्राई कर लीजिएगा, एक एक करके रोटेशन में आप लोग ट्राई कर सकते हो। तो अभी के लिए मैं टीम कॉम्बिनेशन ऐसे रखने देता हूँ, ठीक है। और अगर यही टीम कॉम्बिनेशन अगर सोच लीजिए वन साइडेड मैच इंडिया जीत रहा है तो तब आप लोग क्या करोगे, इधर से पहले बॉलिंग में सोच लीजिए कि ऑस्ट्रेलिया सॉरी इंडिया पहले बॉलिंग कर रहा है, तो अब आप लोग अर्शदीप सिंह को, प्रसिद्ध कृष्णा को, रवि बिश्नोई को, मुकेश कुमार को, ये चारों प्लेयर इधर से हो गया है। मार्कस स्टोइनिस को आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो। तब हम लोग रिंकू सिंह को ड्रॉप करेंगे, इधर से सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप करेंगे, इधर से तब हम लोग जस इंग्लिश को ट्राई करेंगे, ईशान किशन को भी हम लोग ड्रॉप कर देंगे। तो इधर से अक्षर पटेल को हम लोग ट्राई करने वाले हैं, ठीक है। और एक जो ऑप्शन बच रहा है तो इधर से देखिए जो गायकवाड़ है, गायकवाड़ को हम लोग पिक कर लेंगे। तो ये टीम कॉम्बिनेशन बन सकता है। अगर इंडिया की टीम वन साइडेड जीतेगा आप लोगों को लग रहा है तो ये, ये कॉम्बिनेशन लोग ट्राई कर सकते हो। कैप्टन Vice Captain तब आप लोग किसको दोगे, देखिए इधर से तब आप लोग इधर से जैसे जायसवाल को कैप्टन और गायकवाड़ को वीसी आप लोग देके जा सकते हो वन साइडेड मैच अगर होगा तो। तो इसी कॉम्बिनेशन में आप लोग प्लेयर कैसे रोटेट करोगे, देखिए स्टोइनिस के जगह एक बार आप लोग क्या करोगे, टिम डेविड को ट्राई कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। टिम डेविड के जगह एक बार आप लोग चाहो तो इधर से मैथ्यू वेड को ट्राई कर लीजिए, तब इधर से और एक हार्डी को भी आप लोग ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो अभी के लिए मैं स्टोइनिस को ही रखने देता हूँ। तो ये टीम कॉम्बिनेशन सेव करके रख सकते हो। तो ऐसे वन साइडेड टीम कॉम्बिनेशन भी आप लोग एक दो जरूर ट्राई कर लीजिएगा। जिसका टीम पहले बॉलिंग करेगा तो उसके फेर मतलब उसके फेवर में आप लोग टीम कॉम्बिनेशन ऐसे बना सकते हो और ओपनर को कैप्टन Vice Captain दे सकते हो। अगर ओपनर से मैच फिनिश हो जाएगा तो आप लोगों को मतलब अच्छा खासा विनिंग हो सकता है। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को बहुत शानदार जानकारी दे पाया हूँ।
और वीडियो पसंद आ रहा है, अगर वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर लाइक करके बता दीजिएगा, कमेंट करके बता दीजिएगा, आप लोगों दोस्तों का शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बहुत शानदार विनिंग है ऐसे उम्मीद लेते वीडियो में इधर ही खत्म करता हूँ। मिलता हूँ इस मैच का अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।